तेरा वचन मेरे पाँवों के लिए दीपक है और मेरे मार्ग का उजियाला है। तेरा वचन मेरे पाँवों के लिए दीपक है।
सात जून, पहला पाठ, राजाओं का पहला ग्रंथ, अध्याय सत्रह, पद संख्या सात से सोलह तक। नदी में पानी सूख गया, क्योंकि पृथ्वी पर पानी नहीं बरसा था। तब एलिय्याह को प्रभु की वाणी ये कहते हुए सुनाई पड़ी, उठो, सीदोन के सरेप्ता जाओ और वहाँ रहो। मैंने वहाँ की एक विधवा को आदेश दिया कि वे तुम्हें भोजन दिया करें। एलिय्याह उठकर सरेप्ता गया। शहर के फाटक पर पहुंचकर उसने वहाँ लकड़ी बटोरती हुई एक विधवा को देखा और उसे बुलाकर कहा, मुझे पीने के लिए घड़े में थोड़ा सा पानी ला दो। वे पानी लाने जा ही रही थी कि उसने उसे पुकार कर कहा, मुझे थोड़ी सी रोटी भी ला दो। उसने उत्तर दिया, आपका ईश्वर जीवंत प्रभु इस बात का साक्षी है कि मेरे पास रोटी नहीं रह गई है। मेरे पास बर्तन में केवल मुट्ठी भर आटा और कुप्पी में थोड़ा सा तेल है। मैं दो एक लकड़ियाँ बटोरने आई हूँ। अब घर जाकर उसे अपने लिए और अपने बेटे के लिए पकाती हूँ। हम उसे खाएँगे और इसके बाद हम मर जाएँगे। एलिय्याह ने उससे कहा, मत डरो, जैसा तुमने कहा वैसा ही करो, किंतु पहले मेरे लिए एक छोटी सी रोटी पकाकर ले आओ। इसके बाद अपने लिए और अपने बेटे के लिए तैयार करना।
क्योंकि इस्राएल का प्रभु ईश्वर ये कहता है, जिस दिन तक प्रभु पृथ्वी पर पानी न बरसाए, उस दिन तक न तो बर्तन में आटा समाप्त होगा और न तेल की कुप्पी खाली होगी। एलिय्याह ने जैसा कहा था, स्त्री ने वैसा ही किया और बहुत दिनों तक उसके पुत्र और एलिय्याह को खाना मिलता रहा, जैसा कि प्रभु ने एलिय्याह के मुख से कहा था। न तो बर्तन में आटा समाप्त हुआ और न तेल की कुप्पी खाली हुई। ये प्रभु की वाणी है।
ईश्वर को धन्यवाद।
भजन अनुवाक्य। प्रभु हम पर दया दृष्टि कर। ईश्वर मेरे रक्षक, मेरी पुकार का उत्तर दे। तूने मुझे सदा संकट से उबारा है। मुझ पर दया कर और मेरी प्रार्थना सुन। मनुष्यों, कब तक अंधे बने रहोगे? कब तक मोह में पड़कर असत्य की खोज करते रहोगे? अनुवाक्य।
प्रभु हम पर दया दृष्टि कर।
समझ लो, प्रभु अपने भक्त के लिए अपूर्व कार्य करता है। वे सदा मेरी प्रार्थना सुनता है। प्रभु पर श्रद्धा रखो, छाया पर मौन होकर ध्यान करो। अनुवाक्य।
प्रभु हम पर दया दृष्टि कर।
कितने ही लोग कहते हैं, हमें सुख शांति कहाँ से मिलेगी? प्रभु हम पर दया दृष्टि कर। जो आनंद तू मुझे प्रदान करता है, वे उस आनंद से गहरा है जो लोगों को अंगूर और गेहूं की अच्छी फसल से मिलता है। अनुवाक्य।
प्रभु हम पर दया दृष्टि कर।
जय घोष, हालेलुया। अनुवाक्य।
हालेलुया।
उसी प्रकार तुम्हारी ज्योति मनुष्यों के सामने चमकती रही, जिससे वे तुम्हारे भले कर्मों को देखकर तुम्हारे स्वर्गीय पिता की महिमा करें। अनुवाक्य।
हालेलुया।
हालेलुया।
संत मत्ती द्वारा रचित सुसमाचार अध्याय पाँच पद संख्या तेरह से सोलह तक। तुम पृथ्वी के नमक हो, यदि नमक फीका पड़ जाए तो वह किससे नमकीन किया जाएगा? वह किसी काम का नहीं रह जाता। वह बाहर फेंका जाता है और मनुष्यों के पैरों तले रौंदा जाता है।
पर बसा हुआ नगर छिप नहीं सकता। लोग दीपक जलाकर पैमाने के नीचे नहीं, बल्कि दीवट पर रखते हैं, जहाँ से वह घर के सब लोगों को प्रकाश देता है। उसी प्रकार तुम्हारी ज्योति मनुष्यों के सामने चमकती रहे, जिससे वे तुम्हारे भले कामों को देखकर तुम्हारे स्वर्गिक पिता की महिमा करें। यह प्रभु का पवित्र सुसमाचार है।
क्रिस्त की जय।